क्रिकेट की इनसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले क्रिकेट की एक्सक्लूसिव खबरें। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच एशेज सीरीज के दूसरे टेस्ट मैच में लॉर्ड्स के मैदान में बहुत बड़ा हादसा हुआ। यहां STEVE SMITH JOFRA आर्चर की बॉल लगने के बाद मैदान पर ही तड़पने लगे और फिर बेहोश भी हो गए। मगर पूरी दुनिया तब हैरान हो गई जब मैदान पर स्मिथ दर्द से तड़प रहे थे, लेकिन अंग्रेज खिलाड़ी जोस बटलर और गेंदबाज जोफ्रा आर्चर के साथ मिलकर स्मिथ का मजाक उड़ा रहे थे। अंग्रेजों की इस घटिया हरकत पर पूरी दुनिया से उन्हें भला बुरा कहा जा रहा है। तो आपको दिखाते हैं कैसे स्मिथ के बेहोश होने पर अंग्रेजों ने घटिया हरकत को अंजाम दिया। आप भी क्रिकेट के फैन हैं तो कमेंट बॉक्स में इन बेहुदा अंग्रेजों को जवाब जरूर दें, कमेंट जरूर करें। तो लॉर्ड्स टेस्ट बारिश की वजह से प्रभावित है और मैच के चौथे दिन ऑस्ट्रेलिया की पहली पारी के दौरान स्टीव स्मिथ को बॉल लग गई। जोफ्रा आर्चर की बॉल सीधे स्मिथ के हेलमेट के बिल्कुल नीचे लगी, जिसके बाद स्मिथ मैदान में ही गिर गए और तड़पने लगे। कई खिलाड़ी उनके पास पहुंचे और उन्हें ठीक करने की कोशिश की, मगर बिल्कुल उसी समय इंग्लैंड के बल्लेबाज जोस बटलर जोफ्रा आर्चर के पास गए और आर्चर को उनकी ऐसी खतरनाक बॉल के लिए बटलर ने बधाई दी। जी हां, यही नहीं, इसके बाद जोस बटलर और जोफ्रा आर्चर स्मिथ की तरफ देखकर हंसने लगे, यानी कि दोनों मिलकर स्मिथ का मजाक उड़ा रहे थे। कहां तो आर्चर को स्मिथ के पास जाकर माफी मांगनी चाहिए थी, वो बटलर के साथ मिलकर स्मिथ का मजाक उड़ा रहे थे और दोनों की हरकत कैमरे में भी कैद हो गई। बस फिर क्या था, पूरी दुनिया के क्रिकेट दिग्गजों ने बटलर और आर्चर को खूब खरी खोटी सुनाई। इंग्लैंड के ही पूर्व कप्तान माइकल वॉन ने दोनों की हरकत को बेहद शर्मनाक करार दिया, तो वहीं रिकी पॉन्टिंग ने कहा कि कम से कम ऐसे मौके पर तो स्मिथ को छोड़ देना चाहिए था, यह बहुत निराशाजनक है। सुनील गावस्कर ने तो जोस बटलर और जोफ्रा आर्चर को एक-एक मैच के लिए सस्पेंड करने की बात तक कह दी, यानी दिग्गज बुरी तरह से दोनों की हरकत पर भड़क गए और वैसे हरकत भी दोनों ने कुछ ऐसी ही घटिया की थी। तो आपको क्या लगता है, बटलर और आर्चर ने स्मिथ के साथ गलत किया या ठीक किया? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। FLAME MEDIA report.